नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करेंगे doctor Y S Parmar university horticulture and forestry Nauni Solan की। तो यहाँ पे देखिए जो कि परफॉर्मे की मैंने वीडियो बनाई थी पिछले कल की, आपको परफॉर्मा सेंड करना है, वो आ गया है परफॉर्मा। तो अगर आपको ये परफॉर्मा चाहिए तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, हमारे सोशल मीडिया पे आप हमें मैसेज कर सकते हो। तो मैं आपको सबसे पहले बताना चाहता हूँ, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी वीडियो के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिएगा। तो यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग में आपको नोटिफिकेशन वाइज बताता हूँ मैं, यहाँ पे नोटिफिकेशन जो आई है इनकी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो सेम ऐसी नोटिफिकेशन एक आपकी इकतीस जुलाई को भी आई थी, ये आज तीन अगस्त को आई है, आठ दो हज़ार बीस को। ऑफिशियल वेबसाइट से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बीएससी नॉर्मल सीट के लिए काउंसलिंग परफॉर्मा है। देखिए सबसे बड़ी बात है U H F dot U G normal twenty at Gmail dot com, जो कि सेल्फ फाइनेंसिंग की सीट है, उसके लिए पाँच अगस्त को परफॉर्मा आएगा। उसके रिगार्डिंग मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। क्योंकि हिमाचल कैंडिडेट है, जो कि एंट्रेंस एग्जाम वाले कैंडिडेट है, सिर्फ उनके लिए परफॉर्मा है। तो इस बार एंट्रेंस एग्जाम नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे लग रहा है, क्योंकि इन्होंने बोला है काउंसलिंग होगी आपकी डायरेक्ट, और जो कि परसेंटेज बेस्ड आपकी एडमिशन इस बार होगी, जिसकी अच्छी परसेंटेज है उससे सीट मिल जाएगी। तो अठारह अगस्त से पहले पहले आपको ये प्रोफॉर्मा भर के भेजना है इनको ईमेल करके, जो कि ये ईमेल आईडी है U H F dot U G normal twenty at Gmail dot com पर भेजना है आपने इकतीस सात दो हज़ार बीस को। ये ऑलरेडी यहाँ पे इन्होंने नोटिफिकेशन निकाली थी, इन्होंने बोला है नॉर्मल सीट्स के लिए। तो यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे जो कि अठारह अगस्त से पहले पहले भेजना है आपने। और बाकी यहाँ पे बोला है इन्होंने पाँच अगस्त को आएगा, जो कि सेल्फ फाइनेंसिंग सीट के लिए, जो कि इकतीस तारीख को इन्होंने जुलाई को नोटिस निकाला था। बाकी ये यहाँ पे उन्होंने फिर से तीन तारीख को दिया है, यहाँ पे इन्होंने लेटर फॉरवर्ड किया है किसको। तो ये रहा परफॉर्मा, आपने इसमें भरना क्या क्या है और ये परफॉर्मा है कैसा। तो देखिए यहाँ पे name of candidate, mobile number with WhatsApp number आपको भरना है, अल्टरनेट नंबर मोबाइल नंबर भरना है, पर्सनल ईमेल आईडी भरनी है आपने, और ये भेजना कौन से पे, यहाँ पे फोटो भी सेल्फ अटेस्टेड अटैच करना है आपने। यहाँ पे इसको डाउनलोड करके प्रिंट आउट करके आपको भरना है, और सिर्फ एक पीडीएफ फाइल बनानी में इसमें आपने वो डॉक्यूमेंट भी नीचे अटैच करना है। आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी इसके रिगार्डिंग आप बेझिझक पूछिएगा हमसे कमेंट बॉक्स में, या तो जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया, व्हाट्सएप नंबर दिया, अपना Facebook Page के लिंक दिया, वहाँ पे पूछ सकते हैं कि आप एक पीडीएफ फाइल कैसे बना सकते हो इसको भर के, उसके रिगार्डिंग पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा। फिर ईमेल आपने कैसे सेंड करना है, तो यहाँ पे देखिए पर्सनल ईमेल आईडी लिखनी है, डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, अपनी फादर मदर जो कि यहाँ पे गार्डियन है उनका नाम लिखना है, उनका नंबर भी लिखना है साथ में। तो यहाँ पे देखिए डू you belong to, अगर आप रूरल करते तो यहाँ पे टिक करना है, अगर आप रूरल से, अगर गांव से तो आपको सर्टिफिकेट भी रूरल का लगेगा। आप सबसे बड़ी बात ये रखिएगा, पंचायत से या आप ग्रामीण किसी भी क्षेत्र से आते तो आगे। तो यहाँ पे देखिए candidate must submit certificate as per form two page fifty four U G prospectus with, यहाँ पे प्रोस्पेक्टस में इन्होंने जो कहा है टेंथ क्लास, टेंथ क्लास ये जो कि प्लस टू है, जो कि यहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल जो भी है आपके, अगर कोई रूरल एरिया के तो उसके रिगार्डिंग भी पूरी इन्फॉर्मेशन बाद में दूंगा। सबसे पहले यहाँ पे कैटेगरी चूज करनी है, और फिर यहाँ पे देखिए ओबीसी है, डिफेंस है, सेंट्रल आर्म फोर्स है, फोर्स से कोई एडिशनल है तो यहाँ पे जनरल है आपकी, तो उसमें अगर आपके नीचे आती है यहाँ पे कोई कश्मीरी माइग्रेंट I R D P वगैरह है तो कर सकते हैं, सब कैटेगरी से नीचे रहेगी। तो उसके बाद यहाँ पे परसेंटेज मार्क्स ऑब्टेंड टेंथ और प्लस टू के, जो कि यहाँ पे मार्क्स लिखने हैं और टोटल मार्क्स लिखने हैं। अगर आप सी बी एस ई के हैं तो वो भी लिखने हैं यहाँ पे, अगर आप एच बोर्ड के तो आपको पता ही है यहाँ पे टोटल मार्क्स पाँच सौ रहेंगे, बाकी आपने लिए और कितनी परसेंटेज बनी। फिर यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज आपने लिखना है, इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोमैथमेटिक्स में कितने मार्क्स है आपके। फिर यहाँ पे टोटल मार्क्स लिखने हैं। यहाँ पे सिर्फ चार ही सब्जेक्ट इन्होंने दिए, इस चार सब्जेक्ट में आपके कितने यहाँ पे बन रहे। तो यहाँ पे लिखा है देखिए plus two level in four subject wise English, physics, chemistry and biology, mathematics, उनके मार्क्स यहाँ पे और परसेंटेज नीचे आपने लिखनी है। पहले टोटल मार्क्स और परसेंटेज लिखनी है आपके, जो कि पाँच पेपर होते हैं आपके, नीचे आपने सिर्फ चार की लिखनी है और यहाँ पे ऊपर पाँच की और यहाँ पे नीचे चार की लिखनी है। और टोटल कितने मार्क्स बन रहे हैं यहाँ पे सौ सौ के, तो चार सौ नंबर बनेंगे और चार सौ में से आपको कितने आए हैं चार सब्जेक्ट में से, और ऊपर पाँच सौ में से लिखनी है आपको, क्योंकि ग्यारहवें कॉलम में, जो कि मैंने आपको फिर से रिपीट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए वेटेज क्लेम्ड फॉर यहाँ पे पार्टिसिपेशन इन स्पोर्ट्स, अगर कोई स्पोर्ट्स की जो कि सीट के लिए यहाँ पे अगर कर रहा है तो उसको सर्टिफिकेट अटैच करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए चौदह पंद्रह जो कि प्रोस्पेक्टस में दिया है पेज नंबर, तो उसको आप देख सकते हो, रीड कर सकते हो एक बार। अगर आपने स्पोर्ट्स सीट के लिए क्लेम किया तो यस कर सकते हैं, अगर नो नहीं किया तो नो। तो यहाँ पे आपके पास स्टेट या नेशनल लेवल का जो कि सर्टिफिकेट इन्होंने मांगा होगा, जो कि प्रोस्पेक्टस में दिया होगा। प्रेफरेंस फॉर एडमिशन, तो यहाँ पे देखिए दो जगह आपने भरनी है प्रेफरेंस, आपने अप्लाई किसके लिए किया है। तो सबसे पहले बीएससी ऑनर्स यहाँ पे हॉर्टिकल्चर, तो यहाँ पे देखिए तीन जगह है सीट्स, नौनी सोलन में भी है, नेरी हमीरपुर में है, थुनाग में। तो थुनाग में इस बार पहली बार सीट्स बैठेगी जो कि बीएससी के लिए, और वही है हॉर्टिकल्चर के लिए और फॉरेस्ट्री के लिए भी तीनों जगह सीट्स है, नौनी में भी है, नेरी में भी। थुनाग में अगर गवर्नमेंट का अप्रूवल मिलता है तो यहाँ पे भी सीट्स बैठेंगी, तो आपको ट्वेंटी फाइव या सिक्सटी एक्स्ट्रा सीट्स मिलेगी जितनी भी होगी। और अगर बायोटेक्नोलॉजी के लिए अप्लाई किया तो हमीरपुर नेरी में ही आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे आपने लिखा ना इन न्यूमेरिकल एंड वर्ड दोनों में लिखना है। तो यहाँ पे जो कि आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस किसके लिए रहेगी, अगर आपने हमीरपुर पहले प्रेफरेंस देना है तो यहाँ पे एक नंबर में भी लिखना है और ओ एन ई वन करके भी लिखना है, यहाँ पे वर्ड में भी लिखना है, न्यूमेरिकल में भी लिखना है। यहाँ पे देखिए वन जैसा ऊपर दिया इन्होंने, एक टाई एक लिख देना आपने, फिर ओ एन ई वन लिख देना है ब्रैकेट में, और यहाँ पे टू अगर आपका बी एस सी हॉर्टिकल्चर है नौनी के लिए आप चूज करते हो तो यहाँ पे वन, फिर यहाँ पे टू ये लिखना है, सिर्फ आपको ऐसे चूज करना है। एंड अगेंस्ट क्योंकि पहली प्रेफरेंस आपके लिए कौन से रहेगी, कौन से एग्जाम के या कौन से यहाँ पे कॉलेज में आपने एडमिशन लेनी है। तो यहाँ पे आप बायोटेक्नोलॉजी, तो यहाँ पे देखिए तीन ही में यहाँ पे हॉर्टिकल्चर में है बी एस सी और फॉरेस्ट्री में ऑनर्स और बायोटेक्नोलॉजी में, यहाँ पे बायोटेक्नोलॉजी में तो आपको पता ही हमीरपुर में ही लेनी पड़ेगी। तो यहाँ पे इन्होंने कुछ बताया भी है, preference for admission to be filled candidate please indicate your preference orders starting from most prefer to least prefer one and two and so on. तो यहाँ पे तीसरा भी आप चूज कर सकते हो। तीसरा अगर आपने तीसरे में कौन सा रखना है, थुनाग रखना है, कौन सा रखना है, या तो पहले में थुनाग रखना है फिर हमीरपुर रखना है, सोलन रखना है, वो आप चूज कर सकते हो। यहाँ पे the candidate must fill only prefer degree programme. तो यहाँ पे देखिए जिस भी डिग्री प्रोग्राम ने आपने एडमिशन लेनी है तो उसके लिए आपने चूज करना है। तो यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे हॉर्टिकल्चर में और फॉरेस्ट्री में, फॉरेस्ट्री में चूज नहीं कर सकते। अगर आपने हॉर्टिकल्चर में वन कर दिया तो फॉरेस्ट्री में यहाँ पे आपने टू कर दिया, ऐसा नहीं होगा। अगर आपने हॉर्टिकल्चर में तो तीन एग्जाम सेंटर दिए तो तीनों में से वन या टू थ्री लिखना, फॉरेस्ट्री में या तो वन टू थ्री लिखना, और बी टेक यहाँ पे बायोटेक्नोलॉजी के लिए तो नेरी है तो यहाँ पे वन ही आएगा, तो एब्सोल्युटली ये यही रहेगा। तो यहाँ पे चेकलिस्ट है, तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको साथ में जो कि अटैच करने, तो यहाँ पे टिक मार्क करना, अगर टेंथ का किया है तो टेंथ कंपलसरी है तो टिक मार्क, और ये पीडीएफ फाइल आपको बनानी है, एक ही पीडीएफ फाइल पूरी की पूरी, जो कि वो नानी और copy details marksheet twelfth compulsory, इसको भी आपने टिक कर देना है। यहाँ पे हिमाचली बोनीफाइड कंपलसरी है तो टिक मार्क कर देना है। तो यहाँ पे ये तीन सर्टिफिकेट कंपलसरी है, टेंथ प्लस टू और ये हिमाचली बोनीफाइड, जो कि आप सभी को पता है नॉर्मल सीट्स के लिए। तो यहाँ पे और तीसरा है copy of rural as applicable compulsory. अगर आपने ऊपर रूरल के लिए टिक किया है तो रूरल के लिए अलग से सीट्स मिल जाती है, एक्स्ट्रा यहाँ पे वेटेज मिलती है आपको। तो वहाँ पे अगर आपने टिक किया तो आपको रूरल का सर्टिफिकेट भी रहेगा। अगर आपका स्कूल का है जो भी है यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है तो आप पढ़ सकते हो, उसमें पैराग्राफ जो कि इन्होंने दिया हुआ है। तो यहाँ पे साथ में आगे कहा है इन्होंने, देखिए copy of S C S T applicable compulsory, अगर S C S T category से तो यहाँ पे टिक मार्क करके वो सर्टिफिकेट भेजना है। कॉपी ऑफ डिफेंस, अगर आपने डिफेंस सीट के लिए किया, I R D P B P L के लिए किया है तो यहाँ पे टिक मार्क मारना है। और हिंदू माइग्रेंट है, हिंदू फैमिलीज है, कश्मीरी पंडित है, कश्मीरी नॉन हिंदू माइग्रेंट है, डिस्प्लेस्ड फैमिली से है एज पर एप्लीकेबल कंपलसरी, तो यहाँ पे टिक मार्क करना है आपने। अगर ये सर्टिफिकेट अगर लिया हुआ आपने ऊपर भरा हुआ जो कि सब कैटेगरीज है तो यहाँ पे टिक मार्क करके सर्टिफिकेट लगेगा, अदरवाइज इसका नहीं है तो उसका लेना ही लगेगा। Copy of certificate of participation sports में मैंने कहा था आपको, देखिए अगर आप स्पोर्ट्स सीट के लिए यहाँ पे भरना चाहते हैं तो ये लेना चाहते हैं स्पोर्ट्स कोटे की, तो यहाँ पे टिक मार्क आपको स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट साथ में अटैच करना होगा। टोटल इनक्लोजर पर चेक लिस्ट नंबर्स, तो यहाँ पे कितने सर्टिफिकेट यहाँ पे आपने पाँच, यहाँ पे छः सात है तो सात लिखेंगे। अगर आपने तीन सर्टिफिकेट अटैच किए तो तीन करेंगे, अगर चार है तो चार करेंगे। तो यहाँ इन केस यहाँ पे appropriate certificate is not submitted then the candidate shall not be considered for those reserved seats. तो यहाँ पे shall not be awarded weightage for the participation in sports curricular activities. तो यहाँ पे देखिए आपको वेटेज नहीं मिलेगी अगर आप सर्टिफिकेट यहाँ पे सबमिट नहीं करते हो, एस सी एस टी का नहीं करते हो तो यहाँ पे आपको वेटेज नहीं मिलेगी। अगर यहाँ पे रूरल का नहीं करता आपको ग्रामीण में लिया जाएगा, जो कि तीन सर्टिफिकेट तो कंपलसरी। अगर आपने ये तीनों में से कोई भी एक लेफ्ट कर दिया, आपने भेजा नहीं, तो आपको डिस्क्वालीफाई डायरेक्टली किया जाएगा। ये तीन सर्टिफिकेट तो कंपलसरी है यही। फिर आगे की आपकी यहाँ पे है, अगर आपने ऊपर कोई भी कॉलम खाली नहीं छोड़ना है, सबसे बड़ी बात है, जो कि यहाँ पे आपको सब कैटेगरी के तो चलो खाली छोड़ सकते हैं, बाकी कॉलेज में आपने पूरे के पूरे भरने हैं। तो यहाँ पे in case candidate does not attach certificate of serial number two of checklist plus two marksheet along with marks obtained and total marks for working out percentage of marks his her candidature shall not shall not be consider. तो यहाँ पे देखिए प्लस टू की आपने अगर मार्कशीट नहीं जोड़ी है साथ में तो आपका कैंडिडेचर डायरेक्टली यहाँ पे रिजेक्ट किया जाएगा अंडरटेकिंग, और यहाँ पे आपके साइन होंगे और सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट। तो यहाँ पे आपको इसको डाउनलोड करके भरना है, या तो आप ऑनलाइन भी भर सकते हो। अगर आपको इसको भरना है तो ये पीडीएफ में तो आप भर नहीं सकते हो, आपको ऐसा कॉपी वर्ड में करना पड़ेगा, फिर आपको सिग्नेचर यहाँ पे डालने पड़ेंगे। तो आप, मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप डाउनलोड करके इसको भरें और उसकी पीडीएफ फाइल फिर स्कैन करके बनाएँ और अपने डॉक्यूमेंट को भी स्कैन करें। एक पीडीएफ फाइल बनानी है, अगर आपने खुद बनानी है तो वो भी कर सकते हैं, अगर आपने किसी कंप्यूटर वाले के पास वो पीडीएफ फाइल बनानी है तो वहाँ पे भी बना सकते हैं। अगर आपको जानना है वो कैसे बनाते हैं पीडीएफ फाइल तो आप हमारे से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, करके पूछ सकते हैं। और अदरवाइज़ आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक्स दिए हैं अपने सोशल मीडिया लिंक्स, तो यहाँ पे वहाँ पे आप पूछ सकते हो। तो यहाँ पे देखिए रूरल के लिए इन्होंने पैराग्राफ जो कि पेज नंबर 54 जो कि प्रोस्पेक्टस में दिया अंडर ग्रेजुएट के, तो यहाँ पे इन्होंने कहा है अगर आप रूरल का चूज करते हो तो यहाँ पे देखिए म्यूनसिपल पंचायत से पंचायत का सर्टिफिकेट भी आपका चल पड़ेगा अगर आपने पंचायत से ले लेते हैं सेक्रेटरी से।
अदरवाइज़ यहाँ पे देखिए ये पूरा का पूरा प्रोफॉर्म है। अगर आपको इसको डाउनलोड करना है तो आप ऑफिशियल वेबसाइट से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि Dr Ys Parmar की आप सभी को पता ही है, यूनिवर्सिटी सोलन की है, तो उससे भी डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी अगर आपको हमसे चाहिए तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं अपने सोशल मीडिया पे। अदरवाइज़ आपको लिंक चाहिए होगा तो हम लिंक भी प्रोवाइड करा देंगे। तो इसका और आपको भेजना कौन सा है, तो ईमेल आईडी मैंने आपको पहले भी बताई है। तो ये है email ID U H F dot U G normal twenty at Gmail dot com. ये सिर्फ नॉर्मल सीट के लिए अठारह अगस्त से पहले पहले आपको ये भेजना है, बारह रात को बारह बजे से पहले। तो यहाँ पे देखिए जो कि यहाँ पे यूजी नॉर्मल होगा और बाकी जो कि सेल्फ फाइनेंसिंग के लिए उसके लिए अलग से रहेगा। तो वो पाँच अगस्त को परफॉर्मा आएगा, उसमें बहुत कुछ अटैच किया होगा, थोड़ी सी एक्स्ट्रा चीज़ें अटैच की होगी। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छा लगे लाइक और शेयर करना भूलिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।